हलो फ्रेंड आज हम बनाएंगे एक कप सूजी से बहुत ही हैल्दी और टेस्टी नास्ता इसे आप बच्चों को लंच में या ऐसे भी आप बना कर खा सकते हैं तो आएए वीडियो को फटा फटा स्टार्ट करते हैं एक कटोरी सूजी ले लिए हैं और चार चमच छोटे चमच से दही सूजी आप बारिक या मोटी वाली कोई भी ले सकते हैं और आधी कटोरी पानी स्वात के अंचार नमक एक चमच चीनी चीनी हम नास्ते को हलका बनाने के लिए ले रहे हैं और इन सभी चीजों को अच्छी तरह से पीस कर तैयार कर लिए हैं अभी बैटर मेरा गाढ़ा है अब इसे एक मेक्सिंग बावल में निकाल लेंगे सारे बैटर को निकाल लिए हैं अब मिक्सिंग यार में ही थोड़ा सा पानी डाल कर बैटर में डाल लेंगे 2-3 चमच के करीब पानी और एड़ करेंगे और इन सभी चीजों को अच्छी तरह से फेट लेंगे एक दू मिनट फेट लेंगे इससे नास्ता मेरा फूला फूला और सॉप्ट बनकर तयार होगा और स्पंजी बनेगा इसलिए अच्छी तरह बैटर को फेट लीजे बैटर को फेट लिए हैं अब इसमें एक प्याज बारी कट करके एक टमाटर बारी कट करके और दो तिन हरीमेज को बारी कट करके ले लिए हैं इन सबी चीजों को भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे आप यहाँ पर सब्जी अपनी पसंद के अनुसार कोई भी ले सकते हैं सब्जी मसाला, एक चमच, एक चमच गरम मसाला और अच्छी तरह से मसाले को मिक्स करेंगे और इसे एक-दू मिनट के लिए ढखकर रख देंगे यह सुबह या साम के कुछ मिन्टों में नास्ता यह बनकर तैयार हो जाएगा और बहुत ही हलका फुलका और टेस्टी नास्ता बनकर तैयार होता है इधर तर्का पेन में एक चमच तेल डाल कर छोटी चमच से एक चमच राई डाल लेंगे और इसमें बैटर एक चमच और थोड़ा सा और आड़ कर लेंगे ज्यादा मोटा नास्ती को नहीं रखना है नहीं तो अंदर से नास्ता मेरा सीखे करने और इसे एक दुमियट के लिए ढखकर पका लेंगे एक दुमियट बाद आप देख रहे हैं नास्ता मेरा सीखकर तयार हो गया है उपर से भी सीखकर तयार हो गया है अब इसे एक चमच तेल डाल कर पलट कर सेख लेंगे आप इसे सुबह के जल्दबाजी में भी इस नास्ती को बना सकते हैं ये बहुत ही हलका फुलका और टेस्टी नास्ता बनकर तयार होता है आप इसे बच्चों को लंच में या बड़ों को टिफिन में भी दे सकते हैं आप देख रहे हैं नास्ता का लुक कितना अच्छा दीख रहा है और दोनों साइट उलट पलट कर पका लेंगे एक साइट से खुले ही पकाना है और इसी तरह से क्रिस्प करके सारे नास्ते को पका कर तैयार कर लेंगे आप देख रहे हैं सारा नास्ता मेरा पकर तैयार हो गया है एक कप सूजी से बहुत ही हलका फुलका और टेस्टी नास्ता बनकर तैयार हो गया है इसे आप बच्चों को लंच में या ऐसे भी आप सुवसाम की हलकी फुलकी भूक में बना कर खा सकते हैं धन्यवाद रेश्प को लाइक और चैनल को सस्क्राइब कर लिजिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में आप देख रहे हैं एक मैं नास्ते को तोड़ कर दिखा रहे हैं कितना सौप्ट बनकर तयार हुआ है अंदर से भी सिखकर तयार हो गया है उपर से कुरकुरा और अंदर से सौप्ट है